राहुल गांदी को एक बार फिर से कॉंग्रेस अध्यक्ष बनाया जाने की मांग शुरू हो गई है और चत्तीस गड़ से कॉंग्रेस के राज सबा सांसा चाय वर्मा ने कहा है कि राहुल गांदी को कॉंग्रेस अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए पार्टी के सभी निता भी राहुल गांदी अध्यक्ष बने इस मुद्दे पर सांसद चाया वर्मा से बाच्चीत के हमारे सवानता सोरपसी परिहार ने लोक सुबह चुनाओं में हार के बाद कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांदी ने इस्तिपा दे दिया था लेकिन एक बार फिर से राहुल गांदी को अध्यक्ष बनाई जाने की मांग कॉंग्रेस सांसदो त्वारा और अन्य नेताओ द्वारा की जा रही है और इस वक्त हमारे साथ कॉंग्रेस सांसद राज्यर स्वा सांसद चाया वर्मा जी है मैडम लगातार मांग हो रही है कि राहुल गांदी को फिर से अध्यक्ष बनाया जाए क्या है इसके पिछे बोजाए निशीत रूप से राश्टी उपाध्यक्ष है राहुल गांदी जी पूरू में भी नेत्रित तो कर चुके हैं सोनिया जी अभी कमान समाल रही है लेकिन आए दिन उनके स्वास्त खराब होते रहता है और पूरा देश चाहती है कि युवा के नेत्रित में रहे पार्टी की कमान और सब की मांग है राहुल जी राश्टी अध्यक्ष बने और मैं भी चाहती हूँ कि राहुल जी राश्टी अध्यक्ष बने मेडम ये बीजेपी के द्वारा कहा जाता है कि राहुल जब तक रहेंगे कॉंग्रेस और गर्त में जाते रहेगी इन आरोपों को कैसे देखते हैं देखें बीजेपी तो केवाल आरोप लगाती रहती हमको उनके आरोपों से कोई मतलब नहीं है जैसे राहूल गांदी अद्धक्ज बन जाता है इससे पहले भी कई चुना हुए हार हुए हैं तो क्या माना जाए कि कॉंग्रेस में वास्तों में थोड़ा नित्तितों के साथ-साथ जो है और कई चीजों में बदलाओ की जोरत है निश्चीत रूप से मुझे लगता है परिवर्तन बहुत जरूरी है परिवर्तन प्रकृती का नियम भी है और सही नेत्रित राहूल जी के हाथ में जाए पार्टी की कमान और सभी स्टेटों में अच्छे जो युवा नेत्रित है उनको मौका मिलना चाहिए और युवाओं में एक उर्जा होती है और नई सोच रहती है नई सोच के साथ नया नेत्रित मिले और हमारा पार्टी मजबुत होई मैं चाहती है तो यह थे हमारे साथ राज्य समबसांसा च्छाय वर्मा जी जिनका साबतर पर कहना है कि राहूल गांदी को एक बाद फिर से अध्यक्ष बनाया जाना चीए इससे पहले भी हमने देखा कि CWC के मिटिंग में राजस्थान के मुख्यमंतरी असूग गयलोत ने भी ये प्र